इसके बार जितेंद्र आवाड ने सबसे पहले संद्री निदुर में शामिल होते हैं। उन्होंने राष्टरबादी के नेता और महाराष्टर के मंत्री हसन मुश्रिव जी पे उनका एकेरी उल्लेक करके जो बयान दिया है वो हमेशा से उनके आदत रही है। आज के मुख्य मंत्री एकराचिन्दे जी ने बगावत करके गोहाटी चले गए थे। तो राष्टरबादी के सभी विधायकों ने एक पत्र राष्टर अध्यक्षय और हमारे श्रद्दास्तान शरत पवार्शाब को दिया था और उनसे विंती की थी कि हमें भाजब के साथ सरकार में शामिल होना चाहिए। मुझे खुशी है कि महाराष्टरों को आज डॉक्टर जितेनरावाश्राम ने बता दिया कि मेरी भी हस्ताक्षर उस पत्र पे है लेकिन मैंने बहार आके हमारे प्रदेश अध्यक्षज जैन पाटिल साब जी को बोल दिया कि मेरे अगर दस्तकत भी है तो मैं इससे राजी नहीं हूँ मेरा उनसे एक ही सवाल है क्या वो छोटे बच्चे थे कि उनका हाथ पकड़ कर उनसे हस्ताक्षर उस पत्र पे लिये गे आगे जाके उन्होंने ये भी बया दिया कि दो विरुद्ध विचारदाराए कभी एक हो नहीं सकती बहारत को पाच हजार सालों का इतिय इतियास है कि ये दोनों विचारदाराए पैरलल चलती है ये इतियास है मुझे मालूम है कि वो इतियास में संशोधन करके उन्होंने पी एजडी ली है लेकि मेरा उनसे एक बड़ा ही सरल प्रश्न है कि 2019 में वो कहते है कि मेरे रुदय में शिवा शाव फुले अंबेड कर है और उन्होंने कहा कि एक जांग पर शिवा शाव फुले अंबेड कर और एक पे गोड़वल कर गुरुजी रखके हम कैसे चल सकते हैं लेकिन 2019 में जिनोंने बाबरी मिजजित गिराई जिसका समर्थन जिस पार्टी ने किया जिनोंने मराठवाडा विद्यापीट के नाम शक्र ते लेकिन बहार आके मैंने तब के प्रदेश एक्षय जैन पाटिल जी को कहा था कि अगर मैंने और अस्ताक्षर भी किये तो मेरा विरोध है विकास का नहीं पर स्वार्थ का राजकरन आपने किया है इसलिए आप ज़्यादा निती मत्ता की बाते वो न करें झाल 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 झाल